दोस्तों, फोन पर बात हम सब करते हैं, लेकिन उनकी बारीकियां नहीं जानते, या फिर यूँ कहें कि हम उस पर ध्यान नहीं देते। जैसे कि फोन कैसे करना है, कब काटना है, किससे किस लहजे में बात करनी है, किसी को होल्ड पर कैसे रखना है, वगैरह वगैरह। आमतौर पर हम अपने कॉलिंग के एक्सपीरियंस के बेस पर ही फोन पर बात करते हैं, आसपास दूसरों को देखकर सीखते हैं, लेकिन दोस्तों इस मामले में हम फिर भी डेली कई गलतियां करते हैं। दोस्तों, कई बार हमें इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ता है, इसलिए आपको फोन etiquettes के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल नॉलेज साथी पर। दोस्तों, फोन पे बातचीत में कुछ कॉमन etiquettes ना सिर्फ आपकी पर्सनालिटी को निखारते हैं, बल्कि आपको और भी अट्रैक्टिव बनाते हैं। आप दूसरों के लिए इंस्पिरेशन भी बनते हैं। लाइफ के हर पहलू पर अगर आप कुछ etiquettes को फॉलो करें तो अपनी पर्सनालिटी में चार चांद लगा सकते हैं। इसलिए हर एक को जो भी आजकल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं उन्हें इन फोन etiquettes के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि आपके बात करने का तरीका ही सामने वाले को इम्प्रेस करता है। सो जानते हैं उन कॉमन फोन etiquettes के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपको कोई भी कॉल आती है तो आपको उसको जल्द से जल्द उठाने की कोशिश करें। मान लीजिए आपका फ़ोन बज रहा है लेकिन आप किसी रीज़न से उसे नहीं उठा सकते, तो आपको जैसे ही टाइम मिले आप उसे बैक कॉल करिए। आपकी कोशिश रहनी चाहिए कि जितना जल्दी हो सके उतना पहले कॉल उठाएं। दोस्तों, 5-6 बार फ़ोन ना उठने पर सामने वाला शख्स आपसे नाराज़ भी हो सकता है और ये आपकी पर्सनालिटी को निगेटिव भी शो करता है। दोस्तों, अगली हम बात करेंगे कि आप कोई भी कॉल करें तो उसमें सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन दें। लेकिन दोस्तों, ये बात हर कॉल पे लागू नहीं होती है। मान लीजिए कोई ऑफिशियल कॉल कर रहे हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए। या जब आपको लगे कि फ़ोन आपने किसी को मिलाया है और किसी और ने उठाया है तो अपना इंट्रोडक्शन देकर आप उसे क्लियर करें कि आखिर आप कौन हैं और आप किससे बात करना चाहते हैं। दोस्तों, जब भी आप किसी से बात करें तो साफ आवाज़ में बात करें। दूसरी तरफ कॉल पर कोई भी हो, आपकी आवाज़ हमेशा साफ आनी चाहिए। जो भी बोले बिल्कुल स्पष्ट सुनाई पड़ना चाहिए, भले आप धीमी आवाज़ में क्यों ना बात कर रहे हो। दोस्तों, मोबाइल पे बात करते समय सॉफ्ट आवाज़ में ही बात करें। मोबाइल का माइक्रोफोन बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है और धीमी आवाज़ को भी वो आसानी से डिटेक्ट कर लेता है, इसलिए फ़ोन पर लाउड आवाज़ में बात करने की ज़रूरत नहीं है। लाउड आवाज़ में बात करना दूसरों को इरिटेट भी कर सकता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि कॉल अगर होल्ड पे रखनी हो तो आप कैसे रखें। मान लीजिए आप किसी से बात कर रहे हैं और सामने से दूसरी कॉल आ जाती है या फिर कोई सामने से व्यक्ति आपके सामने आ जाता है, तो आपको कॉल होल्ड पे रखनी होती है। तो आप ज़रूर रखिए, अगर आपकी ज़रूरत है, अगर आपको बात करना ज़रूरी है तो आप कॉल होल्ड पे रख सकते हो, लेकिन आपको सामने वाले शख्स को बताना चाहिए। बिना बताए अगर आप कॉल होल्ड पे रखेंगे तो उससे भी निगेटिव इम्प्रेशन पड़ता है।
होल्ड पर रखे हुए को ज़्यादा टाइम लग रहा हो तो आप उसे बीच में बोल सकते हैं कि अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो थोड़ा समय और आप ले सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि अगर आपको कॉल को रखना है तो आप कैसे रखें। दोस्तों, हम में से बहुत लोग बात पूरी होने से पहले ही फ़ोन काट देते हैं। कई बार अगला कुछ कहना चाहता है तो हम बीच में रोक टोक करके ही फ़ोन काट देते हैं। तो दोस्तों, ये बिल्कुल ही गलत तरीका है। दूसरे शख्स पर इसका निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। तो जब भी आप कॉल को रखें तो सामने वाले की बात पूरी सुन के ही फ़ोन को कट करें। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि अगर आप किसी मीटिंग में, किसी कॉन्फ्रेंस में या फिर किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो अपने फ़ोन को साइलेंट रखें। दोस्तों, फ़ोन एटिकेट्स के मामले में ये सबसे ख़राब लगता है कि जब आप कॉन्फ्रेंस में बैठे हैं और वहाँ किसी ना किसी का फ़ोन बजने लगता है। इसलिए दोस्तों, अक्सर हमें प्रोग्राम शुरू होने से पहले ही बताया जाता है कि फ़ोन साइलेंट या फिर स्विच ऑफ मोड में रखें। कई जगह इसकी नोटिस भी लगाई जाती है। अगर दोस्तों हम बात करेंगे कॉल ट्रांसफ़र की, अगर आपको किसी की कॉल ट्रांसफ़र करनी है तो कॉल ट्रांसफ़र करते समय आप सामने वाले व्यक्ति को बता दें कि आप किस व्यक्ति को कॉल ट्रांसफ़र कर रहे हैं और जिसके पास आपने ट्रांसफ़र की है उसे भी आप पहले से बताएं कि किसका फ़ोन है और किसके लिए आप कॉल को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपके मोबाइल पे बात करने से कोई डिस्टर्ब होगा तो वहाँ बात ना करें। आप SMS कर सकते हैं या फिर आप वहाँ से थोड़ी दूर जाकर भी बात कर सकते हैं। कुछ प्लेसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे मोबाइल ऑफ करना ज़रूरी होता है, जैसे कि क्लिनिक है, क्लासरूम है, स्पीच है किसी की, फ्यूनरल है या फिर कुछ और है, तो आप वहाँ जाने से पहले मोबाइल को ऑफ कर दें और कंफर्म भी कर लें। अगर दोस्तों ज़रूरी नहीं है तो आप टेक्स्ट मैसेज भी कर सकते हैं। टेक्स्ट मैसेजिंग के भी कई फ़ायदे हैं। इससे दूसरों को प्रॉब्लम नहीं होती है, आपकी प्राइवेसी बनी रहती है और रेडिएशन कम होने के कारण आपकी हेल्थ के लिए भी बेनिफिट रहता है। दोस्तों, अगर आप किसी के साथ में हैं तो कोई कॉल करने या रिसीव करने से पहले उन्हें बता दें और ऐसे में सिर्फ इम्पॉर्टेंट बातें ही करें। बातचीत को शॉर्ट में निपटाएं ताकि आप जिनके साथ हैं वो बोर ना हो और उन्हें ऐसा फील भी ना हो कि आप उन्हें इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे। दोस्तों, फोन पे बात करते समय किसी और से बात ना करें, सिर्फ फोन पर ही कॉन्सेंट्रेट करें। अगर आप किसी और से भी बात करेंगे तो फोन पे बात कर रहे व्यक्ति को आपकी बात समझने में प्रॉब्लम होगी। दोस्तों, एक और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, लिफ्ट या ट्रेन जैसी जगहों पे कॉल के समय अपनी प्राइवेसी का ख्याल रखें। कोई भी प्राइवेट बातें ना करें। किसी तरह का कोई इन्फॉर्मेशन है जैसे कि मोबाइल नंबर है, आपका बैंक अकाउंट डिटेल्स है या फिर और भी कोई आपकी सीक्रेट इन्फॉर्मेशन है, तो ऐसी जगहों पे कॉल के दौरान शेयर ना करें क्योंकि इसका कोई गलत इस्तेमाल भी कर सकता है। तो दोस्तों, ये थी कुछ कॉमन एटिकेट्स की बातें जो कि आपको फ़ोन पे बातचीत करते समय फॉलो करनी चाहिए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।